जय हिंद दोस्तों, जो लोग बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाए हैं उनके लिए खुशखबरी है, फॉर्म भरने की डेट को बढ़ा दिया गया है। अब आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कब तक फॉर्म भर सकते हैं और ये भी बात करेंगे कि आपका एग्जाम डेट जो है वो बढ़ सकता है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक पुस्तक के बारे में बताना चाहूँगा। यह है चक्षु पब्लिकेशन की बीएड एंट्रेंस के लिए बुक। यहाँ पे आपको डिटेल सिलेबस मिल जाएगा कंप्लीट। ये संपूर्ण पाठ्यक्रम पर आधारित स्टडी गाइड बुक है। इसमें आपको सत्ताईस सौ प्लस सब्जेक्टिव क्वेश्चन और छः शॉर्ट पेपर आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे आपको बता दें कि इसका अगर आप इसका प्रैक्टिस सेट करना चाहते हैं तो इसकी प्रैक्टिस सेट की भी एक बुक है। यहाँ पे आप देख पाएंगे बीएड प्रैक्टिस सेट के लिए है। इसमें आपको उनतालीस सौ प्लस सब्जेक्टिव क्वेश्चन, छः शॉर्ट पेपर प्लस पंद्रह पंद्रह प्रैक्टिस सेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो आप प्रैक्टिस सेट करना चाहें तो प्रैक्टिस वाली बुक ले सकते हैं और डिटेल में पढ़ना चाहें तो आप स्टडी गाइड बुक ले सकते हैं। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप अमेजन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील कहीं से भी इसे ऑर्डर कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अब बात करें यहाँ पे डेट की, तो अभी इस डेट को देखिए एक्सटेंड किया गया है। अभी तक पाँच मार्च थी, लेकिन यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप last date for form submission without late fees पाँच अप्रैल कर दिया गया है। और last date for form submission with late fees छः से दस अप्रैल तक कर दिया गया है। और आपका एडमिट कार्ड लाइव दिखा रहा है तेरह अप्रैल को और date of BEd entrance examination चौबीस अप्रैल दो हज़ार तेईस है। तो अब यहाँ पे देखिए दस तारीख तक अभी फॉर्म ही भरा जाएगा और एडमिट कार्ड दिखा रहा है कि आपको तेरह अप्रैल को ही आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा मुझे लग रहा है कि एग्ज़ाम डेट इसकी टलेगी, क्योंकि अभी तक जो समय दिया गया था पाँच मार्च तक था, तो इसके पास लगभग एक से डेढ़ महीने का समय था जिस बीच ये फॉर्म की स्क्रूटनी करते हैं, उसके बाद सेंटर अलॉटमेंट सारा प्रोसेस होता है। लेकिन यहाँ पे अगर दस फर दस अप्रैल तक इसका प्रोसेस चलेगा फॉर्म का ही, तो इतनी जल्दी ये एग्ज़ाम नहीं करा पाएंगे, क्योंकि इसके बीच में सिर्फ चौदह दिन का समय मिलेगा। तो चौदह दिन में एग्ज़ाम कंडक्ट कराना बहुत मुश्किल ही है। फिर चौदह दिन के अंदर वो सेंटर अलॉटमेंट कर लें, एडमिट कार्ड प्रोसेस आगे कर लें, तो इस हिसाब से मुझे लग रहा है कि इसकी डेट जो है वो आगे बढ़ेगी। अभी ये जो डेट दिख रही है यहाँ पे, ये पहले से ही डिसाइड डेट है, क्योंकि यहाँ पे एक महीने के लिए फॉर्म को बढ़ाया गया है। तो ऐसा मेरा मानना है कि यहाँ पे अगर एक महीना डेट नहीं बढ़ाते फिर भी दस पंद्रह दिन तो मान के चलिए कंफर्म ही है कि इसका डेट बढ़ना है। और हो भी सकता है कि चौबीस अप्रैल को करा ले, लेकिन काफ़ी मुश्किल होगा चौबीस अप्रैल को कराना, क्योंकि जो समय डिसाइड हुआ था वो पहले के हिसाब से डिसाइड हुआ था कि इतना समय हम लेंगे पेपर कराने के लिए। लेकिन अब यहाँ पे जो फॉर्म भरने की डेट को एक महीना एक्सटेंड किया गया है, तो इसके हिसाब से यहाँ पे एग्ज़ाम की भी डेट को ये थोड़ा बहुत इनको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि उतने कम समय में बहुत ही मुश्किल होगा। हो सकता है कि आपको ये मई के फर्स्ट वीक में हो जाए, अप्रैल में तो बहुत ही मुश्किल लग रहा है।
बाकी आप लोग तैयारी करते रहिए, हम वीडियो के माध्यम से आपको तैयारी करा रहे हैं। काफ़ी सारे वीडियो हमने बीएड एंट्रेंस पे अपलोड किए हुए हैं, अगर आप देखना चाहें तो प्लेलिस्ट में हमारे जाके देख सकते हैं, और बुक अगर लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।